जै शीमन नारा और नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को अक्षय नौमी या आउला नौमी की पौराडिक कता सुनाने जा रहे हूँ इसलिए आप लोग मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें वीडियो को इसकी पना करें और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं उनसे मेरे विंती है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन प्रेस करना ना भोलें अब मैं आगे की कता सुनाती हूँ कार्तिक मास के शुकल पक्ष की नौमी तिथी को आउला नौमी का परो मनाया जाता है इसे अच्छा नौमी के भी नाम से जाना जाता है आउला नौमी के दिन व्रगत रखा जाता है साथी आउले के पेड की पूजा भी की जाती है ऐसा करने से सभी पापों से मुक्ती मिलत और कश्ट दूर होते हैं, इस दिन महिलाएं आवले के पीड़ की नीचे बैठ कर संतान प्राप्ति और उनकी अच्छे स्वास्त के लिए पूजा करती हैं, इस दिन आवला के पीड़ की नीचे बैठ कर भोजन भी किया जाता है, आवला नौमे के पावन दिन वरत कथा को सु ने का भी विशेश महत्व है, ऐसा माना जाता है कि कृष्ट ने बाल लिलाएं छोड़कर अपनी जिम्मेदारियों को समझा था और मतुरा का त्याक किया था, इसलिए उस दिन को आवला नौमी की रूप्त में पूजते हैं, सुबह सुबह स्नान करके नए कपड़े पहन क या तो आप कार्तिक स्नान कर रहे हैं तो गंगा स्नान कर लिजिए, उसके बाद आवले के पेड़ के नीचे बैठ कर उसकी पूजा की जाती है, इस दिन आवला के जड़ में गंगा जल में कच्चा दूद मिलाकर अर्पित किया जाता है, इसके साथ ही फूल माला, सिंदू आधि लगाने के साथ भोग लगाया जाता है, पेड़ के नीचे बैठ कर भोजन किया जाता है, इसके साथ ही तने में कच्चा सूत या फिर मौली आठ बार लपेट सकते हैं और उसकी परिक्रमा की जाती है, पूजा के बाद वरत कथा सुनी जाती है, और आर्थी भी करते ह इसके अलाव महिलाएं वरत भी रखती हैं, आला नौमी के दिन दान पुन्य का अधित महत्व है, माना जाता है कि कार्तित मास के सुक्ल पक्ष की नौमी तिथी से लेकर कार्तिक पुन्यमा तक भगवान विश्नु आउले के पेड में विराजमान रहते हैं, इसलिए की पेड की पूजा करने के साथ, 108 बर परिक्रमा करने से सभी मनो कामनाय पूड हो जाती हैं, अब मैं आप लोगों को आला नौमी की कथा सुनाने सुरू करती हूँ, बोलो जैशी मननारण, काशी में एक ने संतान धर्मात्मा वैश्य रता था, एक दिन वैश्य की पतनी से एक पडोसन भोली, यदि तुम किसी पराय लड़के की बली, भैरो की नाम से चड़ा दो तो तुम्हें पुत्र प्राप्त होगा, या बात जब वैश्य को पता चली तो उसने अस्वीकार कर दिया, परन्त उसकी पतनी मौकी के तलाश में लगी रही, एक दिन एक कन्या को उसने कुए में गिरा कर भैरो देवता के नाम पर बली दे दी, इस हत्या का परेडाम विपरीत हुआ, लाग की जगह उसकी पूरे बदन में कोड़ हो गया, तता लड़की की प्रेतात्मा उसे सताने लगी, वैश्य की पुछने पर उसकी पतनी ने सारी बात बता दी, इस पर वैश्य कहने लगा, गौवद, ब्रामणवद, तता बालवद करने वाले के लिए इस संसार में कहीं जगह नहीं है, इसलिए तु गंगा तट पर जाकर भगवान का भजन कर, तता गंगा में स्नान कर, तभी तु इस कष्ट से चुटकारा पा सकती है, वैश्य की पतनी पश्चा ताप करने लगी और रोग मुक्त होने के लिए, मा गंगा की शरण में गई, तब गंगा ने उसे कार्तिक शुक्ल पक्ष की नौमी तिथी को, आउला के व्रिक्ष की पूजा कर, आउले का सेवन करने की सला दी थी, जिस पर महिला ने गंगा माता के बताए, उसे संथान की प्राप्ती हुए, तबी से हिंदूों में इस व्रत को करने का प्रचलन बढ़ा, तब से लेकर आज तक या व्रत किया जाता है और कथा सुनी जाती है, बोलो जैशी मन नाराएट